हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से तापमान में लगातार बढ़ोतरी जारी है, जिससे प्रदेशवासियों को ठंड से राहत मिली है। लेकिन दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक बार फिर से सर्दी का सितम सता सकता है, क्योंकि मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में मौसम का मिजाज बदल सकता है, जिसके चलते तापमान में भारी गिरावट दर्ज होगी और ऐसे में ठंड एक बार फिर से बढ़ सकती है और कई जिलों में हल्की बारिश का होने का अनुमान जो है मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया गया है। तो कहाँ पर कैसा रहेगा मौसम, आपके यहाँ पर बारिश हो गया नहीं, पूरी की पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप जो है मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, शहडोल, डिंडोरी, बालाघाट, मंडला, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली जिलों में गरज चमक के साथ बौछार और बारिश की संभावना जताई गई है। और मध्य प्रदेश में दोस्तों जो है बताया जा रहा है कि जबलपुर, शहडोल और रीवा संभाग के कई जिलों में हल्की हल्की बारिश के आसार और बिजली चमकने का अलर्ट जारी किया गया है। जबकि ग्वालियर, चंबल अंचल के कुछ जिलों में बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है और बताया जा रहा है कि बारिश के चलते तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट होने की संभावना है। ऐसे में दोस्तों हल्की ठंड का असर एक बार फिर से वापस आ सकता है। अभी भोपाल, इंदौर और जबलपुर समेत अधिकतर जिलों में पारा दस डिग्री से ज्यादा है, जिससे लोगों को ठंड का असर नहीं लग रहा है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के हिसाब से बताया जा रहा है कि पश्चिम विक्षोभ के एक्टिव होने से मध्य प्रदेश में मौसम में बदलाव आया है, जिससे राजधानी भोपाल के साथ साथ भोपाल सहित कुछ स्थानों पर मौसम सामान्य तौर पर शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। इसके अलावा मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर भारत के कई राज्यों में अभी बर्फबारी जारी है, जिससे मौसम विभाग ने यह भी बताया कि कई इलाकों पर भारी ठंड का प्रकोप भी देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में अलग अलग स्थानों पर काफी ज्यादा जगहों पर उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है और मध्य प्रदेश में जो है ठंड जो है कम होने से राहत जो है कई जगहों पर मिली है, लेकिन अभी भी ठंड कई जगहों पर पड़ भी रही है। मौसम विभाग के मुताबिक पिछले चौबीस घंटों के दौरान काफी ज्यादा जगहों पर काफी ठंड पड़ी है और मौसम विभाग ने यह भी बताया कि मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों में जो है अभी काफी ज्यादा जगहों पर बादल छाए हैं और कई इलाकों पर जो है बारिश के जैसे हालात बने हुए हैं। वहीं दोस्तों फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, एमपी के इन जिलों में भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग के द्वारा बताई गई है और मध्य प्रदेश में जो है काफी ज्यादा जगहों पर ठंड से जो है राहत मिलने की उम्मीद भी जताई गई थी, लेकिन अब बारिश के बाद फिर से एक बार ठंड बढ़ेगी। सीधी, सिंगरौली, भिंड और मुरैना में गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना काफी अधिक है और पश्चिमी विक्षोभ के एक्टिव होने से मध्य प्रदेश का मौसम बदल रहा है। और एमपी मौसम विभाग ने जो है बताया कि आने वाले कुछ दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से पांच डिग्री तक की गिरावट की संभावना है और मौसम विभाग ने आने वाले चौबीस घंटों में प्रदेश के कहीं कहीं पर भारी बारिश और बिजली चमकने के आसार जताए हैं। वहीं दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है दोस्तों आपकी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी कौन सी है, यानी कि कांग्रेस, बीजेपी या अन्य कौन सी पार्टी आपकी पसंदीदा है, कमेंट करके जरूर बताएं। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए अपनी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी का नाम। और पश्चिम विक्षोभ के एक्टिव होने से मध्य प्रदेश में जो है मौसम बदल गया। पिछले चौबीस घंटों में सबसे कम न्यूनतम तापमान नौ पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस मंडला और खजुराहो में दर्ज किया गया। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक अगले चौबीस घंटों के दौरान भोपाल और आसपास में काफी ज्यादा जगहों पर मौसम शुष्क और सामान्य देखने को मिल सकता है कई इलाकों पर, लेकिन कई जगहों पर बारिश भी होगी। और एमपी मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया कि रीवा संभाग के जिलों में और डिंडोरी, शहडोल, मंडला, बालाघाट, भिंड और मुरैना में जो है कहीं कहीं पर बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें और साथ में मध्य प्रदेश के शेष जिलों में जो है काफी मौसम में उतार चढ़ाव देखने को मिलने वाला है। और कई इलाकों पर दोस्तों अभी भी जो है ठंड बरकरार है और अलग अलग स्थानों पर वेदर सिस्टम से जो है मध्य प्रदेश में मिजाज कुछ बदलते हुए नजर आ रहा है। वही दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके यहाँ पर अभी मौसम कैसा है, बारिश हो रही है या फिर उतार चढ़ाव जारी है, अभी भी कमेंट करके जरूर बताएगा। और वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि आंकड़ों के मुताबिक जो है रायसेन मंडला में जो है तापमान में काफी ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिला। रात का तापमान दस डिग्री के ऊपर पहुंच गया। रायसेन मंडला में सात पॉइंट पांच डिग्री सेल्सियस, पचमढ़ी खजुराहो में आठ डिग्री सेल्सियस, बैतूल में आठ पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस, ग्वालियर की बात की जाए तो आठ पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस, रीवा में आठ पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस, छिंदवाड़ा और नौगांव में नौ पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस रात का पारा रहा और दस डिग्री सेल्सियस से नीचे बना रहा। अधिकतम तापमान की बात की जाए तो भोपाल में चौबीस घंटों में दो पॉइंट नौ डिग्री उछाल रही और भोपाल में अट्ठाईस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया। बारह पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस इंदौर में रहा, छब्बीस पॉइंट जो है छह के करीब जो है इंदौर में दिन के समय रहा और बारह पॉइंट दो जो है रात के समय रिकॉर्ड किया गया। और तेरह डिग्री सेल्सियस ग्वालियर में रात के समय और अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस दिन में जो है ग्वालियर में रिकॉर्ड किया गया और आठ पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस जबलपुर में रहा रात के समय और दिन में जो है सत्ताईस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस जो है रिकॉर्ड किया गया और कई जगहों पर तापमान में उतार चढ़ाव काफी अधिक है। तो यह था दोस्तों मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव, शहर में रहते कमेंट करके जरूर बताना।